Open mind Guruji channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं मॉडल नंबर थ्री। इसके पहले हम दो मॉडल क्लियर कर चुके हैं, मतलब कंप्लीट हो चुके हैं हमारे। आप देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। ये पहला मॉडल था और ये दूसरा मॉडल है। आज का ये तीसरा मॉडल है। मॉडल का नाम है wire joint soldering UG cable. UG मतलब अंडरग्राउंड केबल। आज का ये तीसरा मॉडल है। दो मॉडल हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। तो ये Electrician Theory का पूरा सीरीज चल रहा है। जो अभी ऑनलाइन एग्ज़ाम हो होने वाली है, वो एग्ज़ाम के लिए हम तैयारी कर रहे हैं अभी। तो पूरे मॉड्यूल देखिए, हम हंड्रेड परसेंट गारंटी देंगे पास होने की, जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाली है उसमें। तो ये आज का मॉड्यूल है तीसरा। तो ये पूरी लिस्ट देखिए। अभी चलते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन जो हर बार देता हूँ, इस बार भी दे देता है। जैसे ही क्वेश्चन मैं स्टार्ट करूँगा, आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज कर लेना है और पूरा क्वेश्चन पहले पढ़ लेना है, क्योंकि आप क्वेश्चन पढ़ेंगे ही नहीं तो आंसर रट के जाके कोई फ़ायदा नहीं है। पेपर में जाएंगे और पता चलेगा वहाँ पे आंसर पूरे पता है, बट उसका क्वेश्चन क्या था यही पता नहीं है। इससे अच्छा है कि क्वेश्चन पढ़ो, पहले क्वेश्चन समझ लो, आंसर तो हम समझा ही देंगे। तो पहले क्वेश्चन पढ़ते जाओ, बाद में हमारा एक्सप्लेनेशन सुनते जाओ। तो अभी पहला क्वेश्चन है हमारा कि what is the current carrying capacity. अभी देखो, करंट कैरिंग कैपेसिटी पूछा है बत्तीस, थर्टी टू एम्पियर के लिए, मतलब केबल है थर्टी टू एम्पियर का, तो उसके लिए धारा वहन क्षमता क्या होंगी थर्टी टू के लिए। तो इसके लिए एक फार्मूला है कि करंट कैरिंग कैपेसिटी निकालने के लिए फार्मूला है अपने पास नॉर्मल कैपेसिटी और रेटिंग फैक्टर। तो ये रेटिंग फैक्टर हमेशा रहेगा हमारा ज़ीरो पॉइंट एट वन। तो ध्यान में रखिए कि ये इसको सॉल्व कैसे करेंगे, कुछ भी हो सकता है, थर्टी टू की जगह कभी सोलह भी हो सकता है, कभी छः भी हो सकता है। एक तो ये याद कर लो या तो फार्मूला याद करो। फार्मूला याद करना ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, क्योंकि वैल्यू भूल भी भूल भी जा सकते हो आप। तो अभी देखिए, नॉर्मल कैपेसिटी मतलब जो भी आपको रेटिंग देके, जैसे यहाँ पे थर्टी टू देके, बत्तीस देके, तो यहाँ पे बत्तीस वैल्यू पुट कर देंगे। मल्टीप्लाइड बाय क्या करना है, रेट, रेटिंग फैक्टर। तो रेटिंग फैक्टर हमेशा के लिए रहेगा ज़ीरो पॉइंट एट वन रहेगा। तो ये दोनों का जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन टू, मतलब पच्चीस पॉइंट बानवे। तो इसका मतलब राउंड फिगर होता है छब्बीस। तो ये बत्तीस के लिए हमारा आंसर रहेगा छब्बीस, मतलब आंसर है हमारा सी। तो उसी तरह ये क्वेश्चन चेंज होके भी आ सकता है। आपको ये भी बोल सकते हैं कि सोलह एम्पियर का रेटिंग क्या है, तो सोलह के लिए तेरह आता है और छः के लिए पाँच आता है। तो आपको ध्यान में रखना है, एक तो आप फार्मूला ध्यान में रखो, या तो इसका वैल्यू सबके लिए कितना है, बत्तीस के लिए कितना है, सोलह के लिए कितना है, छः के लिए कितना है, तो ध्यान में रखना है आपको। ये हो गया पहला क्वेश्चन जिसका आंसर था हमारा सी छब्बीस। हम सॉल्व करके भी देखें और याद कैसे करना है ये भी बता दिए। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे पूछा है कि पॉसिबल रेंज क्या है S W G. S W G मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड वायर गेज। हिंदी और English दोनों एक ही एक ही जैसे उसको लिखा रहेगा क्वेश्चन में। यहाँ पे बोला है कि S W S W G है उसका आकार मापने का परस क्या है, मतलब एंड क्या है, एंडिंग मतलब कहाँ पे वापस स्केल खत्म होती है। पता है ना इसका काम क्या है S W S W G का। एस डब्ल्यू मतलब वायर का गेज गिनते हैं हमसे, वायर एस डब्ल्यू जी से। तो अभी देखो बोला है कि पॉसिबल रेंज क्या है, मतलब कहाँ से स्टार्ट होगा। देखो पूरे ऑप्शन में जीरो से स्टार्ट हुआ, खत्म कहाँ होने वाला है ये बताना है आपको। खत्म कहाँ पे, देखो ये जीरो से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे पूरा वन टू थ्री फोर चल रहा है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो खत्म हो रहा है थर्टी सिक्स पे। तो ये ध्यान में रखना है कि आपका एस डब्ल्यू जी खत्म होता है थर्टी सिक्स पे, तो हमारा आंसर रहेगा जीरो टू थर्टी सिक्स, मतलब ऑप्शन रहेगा डी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है तीसरा question, what is the name of wire. देखो नंबर ऑफ Joint है, मैं पॉसिबल जो ऑप्शन दे के यहाँ पे मैं ऑप्शन यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अभी ये आप देख के याद कर लो कि कौन सा Joint कौन सा रहेगा। अभी ये जो देखेंगे आप, ये जो गिवन क्वेश्चन है, ये डायग्राम चेंज हो सकती है, डायग्राम कुछ भी आ सकती है, ऑप्शन सेम रहेंगे लगे तो। ऑप्शन ये है, डायग्राम में यहाँ पे चेंज कर दूँ तो क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, आपका आंसर चेंज हो जाएगा उसका। तो ये जो है इसका एक नॉट टैप बोलते हैं उसको, तो नॉट टैप मतलब हमारा आंसर है बी पे, ये नॉट टैप Joint. तो ये Joint का टाइप है, आप डायग्राम देख के समझ जाओ अभी। नेक्स्ट है, इसका बी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है which type of soldering flux is use for soldering galvanise iron. देखो सिर्फ नाम ध्यान में रखो। अभी देखो यहाँ पे Soldering फ्लक्स बोला है, देखो पहले ये समझ लो कि फ्लक्स क्या है, बाद में क्वेश्चन देखेंगे। देखो Soldering करने के लिए तीन चीज़ें लगती है। एक लगता है हमें Soldering आयरन, जो पता होगा जिसको हम प्लग में लगाते हैं और गर्म करते हैं उसको आयरन बोलते हैं। उसके बाद एक वायर चाहिए, उसको सोल्डर बोलते हैं, जो मेल्ट होके हम लोग जहाँ पे Joint करना है वहाँ पे डालेंगे। और तीसरा एक होता है जिसमें हम Soldering आयरन भी कभी डुबा देते हैं, एक गोल डब्बी मिलती है आपको बताऊंगा, उसमें वैक्स होता है। तो वैक्स मतलब ही आपका ये फ्लक्स है, तो तीसरी वाली चीज़ है। तो ये फ्लक्स, Soldering आयरन फ्लक्स, तो गैल्वनाइज आयरन के ऊपर अगर आपको Soldering करना है तो उसके लिए कौन सा फ्लक्स यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे पूरा टेबल देखें कि कौन से धातु के लिए कौन सा फ्लक्स उपयोगी है, यहाँ पे पूरा लिखा है। तो यहाँ पे अभी बोला है गैल्वनाइज आयरन, तो यहाँ पे देखिए गैल्वनाइज लोहा, या तो English में गैल्वनाइज आयरन कहते हैं। तो इसके लिए लगाते हैं हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फ्लक्स। तो यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड है हमारा डी पे। तो ये पूरा टेबल आपको याद कर लेना है, क्योंकि क्वेश्चन कुछ भी, ये मेटल का नाम जैसे चेंज होगा, जैसे यहाँ पे बोला है गैल्वनाइज आयरन, इसमें से कोई भी मेटल दे सकते हैं आपको। जैसे ही मेटल चेंज होगा तो आपका ये ऑप्शन भी चेंज होगा, तो ध्यान में रखिए। तो ये गैल्वनाइज आयरन के लिए आपका है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। नेक्स्ट है, यहाँ पे बोला है कि which method use to quantitative quantity production for tinning. अभी देखो ये थोड़ा सा वर्ड ध्यान में रखो, टिनिंग वाला, हिंदी में भी टिनिंग ही कहते हैं। तो इसके लिए हम लोग जो Soldering यूज़ करते हो, Soldering का नाम क्या है, इतनी सारी Soldering की मेथड है, अलग अलग है, gun, iron, flame, dip soldering, ऐसे अलग। तो ध्यान में रखिए टिनिंग ये यूज़ करते हैं टिनिंग पीसीबी बना के लिए। पी पीसीबी मतलब आपने देखा ये ये इसको पीसीबी बोलते हैं। पीसीबी का लॉन्ग फॉर्म होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। तो आपने ये देखा होगा, तो इसके ऊपर ये जो Joint होते हैं ये कनेक्ट कनेक्ट होते हैं, जैसे आप देखेंगे ना ऐसे ऐसे कनेक्ट है, ये सब Joint करने के लिए जो Soldering का यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं डीप Soldering, मतलब ऐसे डीप कर देते हैं, डुबा देते हैं उसमें सोल्यूशन में, उसका प्रोसीजर है।
लंबा आप थ्योरी में पढ़े होंगे। तो टीनिंग के लिए कौन सा यूज़ करते हैं, तो उसके लिए यूज़ करते हैं हम डीप Soldering. ध्यान में रखिए पीसीबी वर्ड दिखा तो डीप आएगा, डीप मतलब ये हमारा टीनिंग आएगा। तो ये बराबर सीक्वेंस ध्यान में रखिए, मतलब आपका गलत नहीं होगा, मतलब आप दिमाग लगा सकते हैं। तो इसका आंसर है हमारा ए, डीप Soldering. उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि ये जो एक्स लिखा है, ये देखो दूसरे मॉडल, मतलब हर मॉडल में ऐसे है, एक डायग्राम देखे रहेंगे, एक्स देखे रहेंगे, बोलेंगे कि इसका नाम क्या है। एक्चुअली ये केबल है, केबल सभी को पता है। तो ये केबल तो मैं यहाँ पे डिटेल में दिखा दिया कि केबल के नंबर ऑफ पार्ट्स होते हैं, मतलब एक दूसरे के ऊपर एक दूसरा, मतलब एक कंडक्टर रहेगा उसके ऊपर दूसरा पार्ट, उसके ऊपर दूसरा, ऐसे बढ़ते बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः लिखे हैं, तो आपको सीक्वेंस ध्यान में रखना है कि किसके ऊपर कौन सा पार्ट है। उसके लिए मैं यहाँ पे ट्रिक लिख दिया थोड़ा सा शॉर्टकट में। यहाँ पे ध्यान में रखना रखना है आपको सी पी एल बस करके, बी ए एस मतलब बस। तो सी पी एल ध्यान में रखने के लिए देखो मैं बता देता, सी पी एल मतलब हमारा हमारा शहर है चंद्रपुर, चंद्रपुर प्रीमियर लीग मतलब सी पी एल, और ये बस तो ध्यान में रख सकते हैं। तो ध्यान में रखिए चंद्रपुर प्रीमियर लीग बस। तो ये क्या क्या मतलब देखो, सी मतलब सबसे पहले आता है हमारा कंडक्टर, ये रहा कंडक्टर। उसके ऊपर पी, पी मतलब क्या होता है कि पेपर इंसुलेटर, तो पी लगा देते हैं उसके ऊपर, कंडक्टर के ऊपर पेपर इंसुलेटर। उसके बाद है यल, यल मतलब होता है लीड शीट, ये मेटल का होता है लीड शीट उसके ऊपर। उसके बाद बी मतलब है बीडिंग, यहाँ पे बीडिंग लगा दिए। उसके ऊपर ए है, ए मतलब होता है आर्मोरिंग, और उसके ऊपर है यस, यस मतलब होता है सर्वेइंग। अभी इसके ऊपर अगर कोई भी क्वेश्चन आता है, कुछ भी क्वेश्चन हो सकता है, ये डायग्राम के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि ये एक दूसरे का प्रोटेक्शन, इसके प्रोटेक्शन के लिए, ये इसके प्रोटेक्शन, मतलब एक दूसरे का प्रोटेक्शन के लिए आखिरी तक चला है, तो ये आखिरी प्रोटेक्शन है। तो ये केबल का प्रोटेक्शन करने के लिए ये सब लगाए, एक दूसरे के ऊपर लेयर लगाए। सबका काम अलग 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 है, अलग अलग चीज़ों से बना है, उसका फंक्शन भी कुछ अलग अलग ही है। तो आपको ध्यान में रखना है ये सीक्वेंस सी पी एल बस। अभी देखो अभी क्वेश्चन की तरफ, अभी ध्यान में रखना है कि ये कौन सी लेयर है। तो आप एक तो सीक्वेंस ध्यान में रखो, या तो याद कर लो कि शॉर्टकट आपको जो भी करना है। तो आपको पता है कि ये कौन से नंबर की है, चार नंबर की है। चार नंबर मतलब हमारा आता है बी, बी मतलब ये हमारा क्या है, बीडिंग है। तो देखो ये जो मार्क किया है यहाँ पे, ये मार्क मतलब हमारा एक्स मतलब ही क्या है, हमारा बीडिंग है। तो ये जो छठा क्वेश्चन है कि वहाँ पे बोला है कि एक्स मतलब क्या होता है, तो ये होता है बीडिंग, तो हमारा रहेगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट। उसके बाद है यहाँ पे बोला है कि फुल फॉर्म क्या है, एक्स एल पी ई, ये केबल का टाइप है, हिंदी में भी वही है। एक्स एल पी ई का पूर्ण रूप क्या है, मतलब उसका लॉन्ग फॉर्म क्या है। जैसे लॉन्ग फॉर्म होता है ना आई एस का, मतलब जो भी ये है। तो अभी देखो इतने सारे केबल है, ये केबल के लॉन्ग फॉर्म है। ये देखो इसका भी ये अभी यहाँ पे पाँच लिखे, अभी इसकी जगह इसमें से कुछ भी लिख सकते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि किसका मीनिंग क्या होता है। यहाँ पे पूरा लॉन्ग फॉर्म देखा है, फिलहाल अभी ये क्वेश्चन आया है तो ये क्वेश्चन का एक्स एल पी ई केबल है, तो इसका लॉन्ग फॉर्म होता है क्रॉस लिंक पॉलीइथिलीन। तो यहाँ पे देखो क्रॉस लिंक पॉलीइथिलीन, देखो ऑप्शन में आपका English में भी हो सकता है ऑप्शन, या तो हिंदी में भी हो सकता है। हिंदी में भी रहा तो अभी भी ऐसे ही लिख के रहेगा, English में तभी भी ऐसे ही लिख के रहेगा, इसमें कोई मतलब प्रोनाउंस नहीं करके रहेगा, ठीक है। तो ये हमारा एक एक्स एल पी ई मतलब होता है क्रॉस लिंक पॉली इथिलीन, ठीक है, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट ये याद कर लो ये पांचों। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि सर्विंग लेयर अंडरग्राउंड, इसका पर्पस क्या है, काम क्या है कि जो भूमिगत, भूमिगत मतलब अंडरग्राउंड, भूमिगत मतलब अंडरग्राउंड केबल, सर्विंग जो लगा के सर्विंग की परत का उपयोग क्या है। तो अभी देखो सर्विंग कहाँ पे, ये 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 सर्विंग, ये है सबसे बाहर का पार्ट है केबल के। जैसे हम है ना स्वेटर पहन के घूमते हैं तो ब्लैंकेट ऊपर से ओढ़ के सो जाते हैं, तो काय के लिए सोते हैं, काय के लिए स्वेटर पहनते हैं कि ठंड ना लगे, मतलब एटमॉस्फेयर से बचने के लिए। तो ये जो लास्ट लेयर होती है ये भी हम बचते हैं एटमॉस्फेयर की, एटमॉस्फेयर से ये कंडक्टर को बचाने के लिए लगाते हैं। तो ये जो सर्वेइंग है तो उसका काम है कि यहाँ पे जैसे एटमॉस्फेयर वाला एक ऑप्शन होगा, देखो ये रहा एटमॉस्फेरिक कंडीशन, मतलब क्या करना है, protect armouring from atmospheric condition, तो वायुमंडलीय स्थिति से बचाना। तो ये किसका काम है, जो सबसे बाहर की लेयर है, देखो ये लास्ट लेयर है, किसके बाद है ये, आर्मोरिंग के बाद सर्वेइंग है। तो हमारा ऑप्शन रहेगा इसका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है देखो ये ऐसे ना और भी अलग डायग्राम हो सकती है, देखने के लिए आपको सेम ही दिख सकती है, क्वेश्चन थोड़ा सा अलग अलग हो सकता है। देखो ये टेस्टिंग का मेथड है, जैसे हम लोग टेस्ट करते हैं ना बाकी मशीन की वगैरह, वैसे ही केबल की टेस्टिंग का ये प्रोसीजर और ये डायग्राम है प्रैक्टिकल। यहाँ पे बोला है कि underground cable can located this loop test, तो मतलब ये जो टेस्ट का ये जो प्रोसीजर दिया है, मतलब सेटअप दिया है ये टेस्ट का, ये टेस्ट काय के लिए करते हैं, तो ध्यान में रखो हमेशा कि ये एक है, यहाँ पे देखो फॉल्ट केबल लिखा है, फॉल्ट ये देखो इसकी डायग्राम यहाँ पे डिटेल देखिए, ध्यान में रखो, पहचानेंगे कैसे, दो डायग्राम बनती है इसकी, एक लूप के लिए और एक शॉर्ट सर्किट के लिए। देखो ये अगर दो कंडक्टर यहाँ पे लगा के और बीच में ऐसे कुछ लगाया है तो ये समझ जाओ कि शॉर्ट सर्किट के लिए कर रहे हैं हम लोग, शॉर्ट सर्किट टेस्ट लेने के लिए। जो भी अगर ये होता ही नहीं, समझो ये ये नीचे वाला पार्ट होता ही नहीं, तो समझो कि कुछ इसका आंसर कुछ अलग होता था। तो अभी ध्यान में रखिए कि ये लूप टेस्ट है, बट काय के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, तो ध्यान रखिए शॉर्ट सर्किट के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो शॉर्ट सर्किट हमारा है बी पे, तो हमारा आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट है कि which type of cable laying method is use in generating station, मतलब जो हमारा जनरेटिंग स्टेशन है, जैसे पावर प्लांट होता है हमारा, वहाँ पे जो केबल हम लगाते हैं अंडरग्राउंड ही होता है, तो किस तरह से लगाते हैं केबल, तो ओवरहेड लाइन की बात नहीं कर रही, ये केबल, केबल मतलब जिसके ऊपर केबल और वो कंडक्टर दोनों में फ़र्क है, ध्यान रखना। तो इसको बिछाने के लिए कैसे बिछाते हैं, तो बिछाने का एक तरीका है, इसको बोलते हैं रैक इन एयर। तो ये देखो डक्ट मतलब पाइप में नहीं नहीं नहीं, नहीं डालेंगे, बिल्डिंग में भी, बिल्डिंग के अंदर से भी नहीं जाएंगे, जाने वाला है, और ये डायरेक्ट हम, हम मतलब इसके ग्राउंड में भी नहीं डालने वाले। एक ये रैक इन एयर, अभी क्या है ये समझ लो, ये देखो ये हमारी अलमारी है समझ लो, अलमारी जैसा फील करो, बाजू से देख रहे हैं, यहाँ पे रैक है ऐसे ऐसे, मतलब यहाँ पे कपड़े वगैरह रख सकते हैं हम। इसी तरह का एक टनल बना होता है, मतलब एक गुफे जैसा अंदर बना होता है, उसमें ऐसे रैक बना देते हैं और उसके ऊपर एक कंडक्टर है, मतलब ऐसे कंडक्टर आ रहे हैं ऐसे जा रहे हैं, मतलब यहाँ पे रखे हैं, हम साइड व्यू से दिखा रहे हैं अभी। तो ये नंबर ऑफ कंडक्टर ये रैक पे रखे हैं, ये सीधी सीधी लाइन ऐसी चलती है कंडक्टर की, सीधे सीधे कंडक्टर ये जाते हैं। तो ये जो रखने का मेथड है उसका नाम है रैक इन एयर, मतलब रैक में रख रख के वो कंडक्टर। तो ध्यान में रखिए कि जनरेटिंग स्टेशन में कौन सी मेथड यूज़ करते हैं लेइंग, लेइंग मतलब केबल डालने के लिए, रखने के लिए या तो लेके जाने के लिए, तो उसका नाम है रैक इन एयर, ठीक है, हवा में रैक, एक ही है, हिंदी और English. नेक्स्ट यहाँ पे बोला है how many electron are there in valence shell of copper atom. अभी देखो आपको इसका atomic number, mass number, chemistry पता होना, तो अभी डिटेल में मत जाओ। फिलहाल हमारे पास ज़्यादा मेटल तो होते नहीं इलेक्ट्रिशियन में, सिर्फ कॉपर एल्यूमिनियम ज़्यादा से ज़्यादा। तो फिलहाल कॉपर के लिए क्वेश्चन आया कि कॉपर का जो एटम है तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे वैलेंस शेल में। वैलेंस शेल का मतलब क्या होता है पहले समझ लो। पहले ये देख लो कि इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, ये ट्वेंटी नाइन इलेक्ट्रॉन, मतलब उनतीस इलेक्ट्रॉन है, ट्वेंटी नाइन, ठीक है, ट्वेंटी नाइन इलेक्ट्रॉन है। तो इसको रखने का एक तरीका है, तो मतलब जो इस, जिसको इलेक्ट्रॉनिक्स कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं, आप थ्योरी में पढ़े होंगे, तो रखने इसको शेल बोलते थे। ये जो देख रहे हैं ना, एक दो, मतलब देखो पहला के एल एम एन, इसको शेल बोलते हैं। तो ये पहला शेल है, ये दूसरा, तीसरा और चौथा रखने का तरीका है। तो पहले में हमेशा दो रहेगा, दूसरे में आठ रहेंगे, तीसरे में अट्ठारह रहेंगे, और जो भी बचेंगे वो आखिरी वाली शेल में रहेंगे। ये आखिरी शेल, आखिरी मतलब ये हमारा वैलेंस शेल होता है। ये वैलेंस मतलब आबंध बोलते हैं उसको, आबंध चक्र में लास्ट, आबंध मतलब ये वैलेंस। तो ये वैलेंस मतलब जो लास्ट वाला है, तो लास्ट वाले में तो हम इसको डिवाइड करेंगे। देखो दो प्लस आठ दस हो गए, प्लस अठारह ये हो गया अट्ठाईस, तो अभी प्लस वन मतलब उनतीस, तो ये पूरा टोटल उनतीस हम यहाँ पे रख दिए। तो ये जो आखिरी वाला है, आखिरी की आखिरी के लिए सिर्फ एक ही बचा है, तो एक बचा है, इसलिए हमारा आंसर रहेगा इसका एक। तो इसका वॉल वैलेंस जो इलेक्ट्रॉन है लास्ट शेल में वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक बचने वाला है, तो कॉपर का ध्यान में रखिए एक आता है, एल्यूमिनियम का कुछ अलग रहेगा। Next question, what is the effect of electric current on neon lamp. अभी देखो जैसे लाइट लगते हैं ना, तो लाइट लगते हैं, प्रेस गर्म होती है, करंट ट्रांसफार्मर एक्शन है, आ, मतलब सबको हम करंट ही देखे। देखो ध्यान दो, मैं जितने एग्जांपल, जैसे ट्रांसफार्मर हो गया, आपके घर का ट्यूबलाइट हो गया, वो येलो वाला इनकैंडेसेंट लैम्प बोलते हो, लैम्प हो गया, आ, उसके बाद इलेक्ट्रिक प्रेस हो गई, ये सभी को हम करंट देते हैं, बट उसके उसके अंदर जो इफेक्ट होता है, इफेक्ट अलग अलग होती है, इतने सारे इफेक्ट है। तो वैसे ही नियॉन लैम्प के लिए कौन सा इफेक्ट होता है, मतलब विद्युत धारा का प्रभाव क्या होता है, तो उसमें ध्यान में रखिए कि नियॉन लैम्प के लिए गैस आयोनाइजेशन इफेक्ट होता है। तो उसका मतलब क्या होता है कि जो आपका नियॉन लैम्प होता है वो आप एक टर्मिनल यहाँ पे लगा देते, दूसरा टर्मिनल यहाँ पे लगा देते, ये इधर समझो यहाँ से हम लोग सप्लाई दे दिए, सप्लाई जैसे ही दिए, ये दोनों वायर तो कनेक्ट है ही नहीं यहाँ पे आप, तो इसके अंदर गैस होती है, इसके अंदर गैस होती है नियॉन बल्ब के अंदर, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक फ्लो होती है, इलेक्ट्रॉन काई की वजह से यहाँ पे आयोनाइजेशन होता है गैस में, यहाँ पे आयोनाइजेशन होता है, इसलिए यहाँ पे बोला है कि करंट देने से क्या होता है इसमें, किसमें, नियॉन लैम्प में, तो यहाँ पे गैस का आयोनाइजेशन इफेक्ट होता है। तो इसका ऑप्शन रहेगा हमारा option number D, gas form होता है। ठीक है, next question, what is the unit of insulation resistance. देखो अभी रेजिस्टेंस बोला है तो थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे ओम भी देखे तो आप रेजिस्टेंस का फट से लगा देंगे बहुत जोश जोश में ओम, तो ध्यान में रखिए यहाँ पे सिर्फ रेजिस्टेंस नहीं बोला है, इंसुलेशन रेजिस्टेंस बोला है। इंसुलेशन का रेजिस्टेंस सबसे हाईएस्ट, सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा वैल्यू होता है उसका। तो ये चार में सबसे बड़ा वैल्यू है हमारा मेगा ओम का, सबसे बड़ा है, किलो से भी बड़ा होता है, मेगा होता है। तो ध्यान में रखिए, सिर्फ रेजिस्टेंस बोला होता तो आप ओम दे दे सकते थे आंसर, कोई दिक्कत नहीं था। बट यहाँ पे इंसुलेशन बोला है तो ये ध्यान में रखना है, इंसुलेशन रेजिस्टेंस का वैल्यू सबसे बड़ा होता है, इसमें सबसे बड़ा जो भी ऑप्शन है उसको चुनना है, तो बड़ा ऑप्शन है हमारे पास मेगा ओम, तो हमारा ऑप्शन रहेगा मेगा ओम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है which electric device is use. देखो अभी वर्ड ध्यान में रखते जाओ बराबर, कीवर्ड एक्सेस करंट प्रोटेक्शन ध्यान में रखिए, मतलब अधिक अतिरिक्त, अधिक अतिरिक्त धारा संरक्षण के लिए किसका यूज करते हैं। अभी इतने सारे अभी यहाँ पे ये फ्यूज जैसे ये पूरे फ्यूज ये समझ लो पूरे, तो इसमें से किसका यूज़ करते हैं, तो ध्यान में रखिए एक्सिड करंट के लिए हमेशा रिवायरेबल यूज, जो हमारे घर में होता है ना किटकैट फ्यूज जैसा जिसको बोलते हैं, वायर हम चेंज कर सकते हैं, मतलब आ, आ, पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज़, मतलब फ्यूज़ उड़ गया और से लगाएंगे उसमें, उसके अंदर तार डाल देंगे, उसको बोलते हैं रिवायरेबल फ्यूज़। तो उसका हम एक्सिस करंट के लिए प्रोटेक्शन के लिए हम उसका यूज़ करते हैं। तो इसका आंसर रहेगा हमारा रिवायरेबल फ्यूज़। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। यहाँ पे बोला है which type of joint is use for extend the length of conductor in overhead line. अभी देखिए ये दो पोल है, ओवरहेड लाइन मतलब ये पोल, ये पोल है, पोल पे हम लोग अभी वायर लेके जा रहे हैं, तो वायर लेके जाते तो पूरा बंडल जरूरी नहीं है ना यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, कभी कभी बीच में हमारा यहाँ तक ही खत्म हो जाएगा एक कंडक्टर, ये यहाँ से अभी दूसरा लगाना है, तो दूसरा लगाने के लिए यहाँ पे बीच में ऐसे ओवरहेड की बात कर रहे हैं, ओवरहेड की, तो ये बीच में कौन सा Joint लगाती है, तो ये Joint का नाम है यूनियन Joint कहती है, वेस्टर्न सबसे फेमस है वेस्टर्न यूनियन Joint. तो यहाँ पे ध्यान में रखिए कि यहाँ पे शिरोपरी, शिरोपरी मतलब ओवरहेड होता है, यहाँ पे लिखा होगा ना ओवरहेड, ये रहा ओवरहेड शिरोपरी, मतलब कि उसकी लंबाई बढ़ाना है, मतलब एक्सटेंड करना है वो कंडक्टर को, तो एक्सटेंड करने के लिए जो Joint यूज़ करती है उसका नाम है वेस्टर्न, सबसे फेमस Joint है वेस्टर्न यूनियन Joint. ये डायग्राम भी याद रखो, आपके दिमाग में सेव करके रखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of soldering flux. देखो ये फिर से क्वेश्चन आ गया शायद, तो यहाँ पे अभी कौन सा फ्लक्स यूज़ करेंगे, वो गैल्वनाइज था पिछली बार, यहाँ पे बोला अभी एल्यूमिनियम कंडक्टर, तो फ्लक्स का नाम है ये एल्यूमिनियम के लिए, उस टेबल में नहीं था, ये अलग से अलग से लाए हम, केरलार लाइट ऐसे इसका नाम है, तो केयर अल लाइट, तो English में हिंदी में दोनों में एक ही रहेगा, उसको याद कर लो, इसका कोई ऐसे खास एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते, मतलब एक्सप्लेनेशन है ही नहीं, करने लायक नहीं है क्वेश्चन। नेक्स्ट है question number 19, what is the effect of molten solder due to repeating. मतलब देखो अभी मोल्टन मतलब क्या होता है, सोल्डर मतलब जैसे हम क्या किए कि जो आपको पता है ना ये सोल्डर वायर होता है जो जिसको हम पिघलाते हैं, ये वायर है इसको हम पिघलाते जाते हैं तो ये कम कम होते जाते हैं। ये पिघलने के बाद जैसे एक आधे Joint पे हम पिघला दिए उसको, आप बार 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 उसको गर्म करके हम मेल्ट कर रहे हैं, मतलब वो पतला कर रहे हैं और सूख के जा रहा और पतला कर रहे और सूख के जा रहा। एक टाइम ऐसा आएगा कि उसके बाद आप कितना भी गर्म करेंगे ना तो ना कहीं पे चिपकेगा और ना ही वो प्रॉपर तरीके से मेल्ट होगा। तो ये ऐसा क्यों होता है, कि बार बार हम गर्म करते जाएंगे वो हार्ड होते जाएंगे, लिक्विड करते जाएंगे, मतलब ठंडा गर्म ठंडा गर्म करेंगे तो उसके कारण देखो पिघले हुए सोल्डर को बार बार पिघलाने से क्या होगा, तो उसका प्रभाव क्या पड़ता है कि उसके वो काय का बना होता है, टीन का बना होता है, टीन और उसके साथ दो तीन और मिश्रण होते हैं, तो उसका टीन कंटेंट रिड्यूस हो जाता है, उसके कारण उसका जो आउटपुट है जो पिघलेगा नहीं वो आपके Joint के ऊपर Joint होगा नहीं। तो इसका ऑप्शन है हमारा ऑप्शन है कि टीन कंटेंट रिड्यूस, उसका जो टीन का भाग है वो कम होते जाता है तो वो काम नहीं करेगा बराबर, ठीक है। इसके लिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, यहाँ पे बोला है कि what will happen PVC insulated cable exceed current continuously long time. मतलब देखो ये जो केबल है, केबल का कुचालक, कुचालक मतलब रेजिस्टेंस, जैसे ये कंडक्टर होता है उसके ऊपर हम केबल इंसुलेशन होता है पीवीसी का, पीवीसी मतलब होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, वहाँ पे पीवीसी का इंसुलेशन मतलब वो ऊपर जो प्लास्टिक लगा होता है ना उसको पीवीसी कहते हैं। तो ये कंडक्टर है, इसमें हम बहुत टाइम तक ज़्यादा हेवी करंट फ्लो हो रहा है, आपको भी पता है कि ज़्यादा टाइम अगर हेवी करंट फ्लो होते रहा तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, आप सभी को पता है, वो गर्म हो जाता है बिल्कुल। तो उसके कारण इसका इसका जो जो रेजिस्टेंस है ये बाहर का ये लगा के पीवीसी, उसके ऊपर क्या, उसके कारण क्या इफेक्ट होगा उसके रेजिस्टेंस पे, तो क्या होगा कि जैसे ही आप उसका बार बार मतलब बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक, देखो यहाँ पे लॉन्ग टाइम बोला है, लॉन्ग टाइम लंबे लंबे समय तक, तो उसका क्या होगा कि रेजिस्टेंस डिक्रीज होते जाएगा। पता है आपको अगर ज़्यादा टाइम अगर टेम्परेचर ज़्यादा करंट गया तो गर्म हो जाएगा, गर्म होने से वो हार्ड हो जाएगा, पता है आपको ऐसे मोड़ेंगे तो टूट जाएगा वो, तो उसके कारण उसका रेजिस्टेंस क्या होता है डिक्रीज होते जाता है, इससे के कारण आपको करंट भी लग सकता है, ऊपर से हाथ लगाएंगे तभी भी। तो ध्यान में रखना कि ज़्यादा टाइम तक ऐसे गर्म होता है तो ज़्यादा टाइम तक उसमें से करंट को नहीं बहने देना है। उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, तो method laying suitable for congested area, मतलब देखो कौन सा केबल बिछाने का तरीका, ये केबल बिछाने के तरीके, हम इसके पहले रैक इन एयर की बात कर चुके हैं। केबल बिछाने का तरीका है जो कंजस्टेड एरिया, मतलब अभी पूरा शहर है समझो आपका पूरा भरा है, वहाँ पे केबल लेके जाने के लिए कहीं से जगह ही नहीं है, ऊपर से ओवरहेड लाइन है, बहुत गर्दी गर्दी वाला सिटी है समझो, तो वहाँ पे लिए कौन सी मेथड यूज़ करते हैं, तो उसको मेथड का नाम है डक्ट पाइप वाली मेथड है, उसको यूज़ करते हैं। तो मेथड क्या होती है, जैसे आपने देखा होगा जो फिलहाल के लिए जो जियो वाले, रिलायंस जियो, उन्होंने क्या है ये हाईवे जो है ना पूरे हाईवे के बाजू में से एक डक्ट डक्ट वाले पाइप डाल दिए, आपको पता होगा, तो जो मतलब ऑरेंज ब्लू कलर के डक्ट, डक्ट मतलब एक पाइप डाल दिए और उसमें से अपने केबल घुसा दिए बीएसएनएल और रिलायंस के। तो ये जो ये जो सिस्टम है डालने की, लेइंग करने की, उसको बोलते हैं डक्ट पाइप। तो वैसे क्या करेंगे कि आपके अगर घर सिटी में मतलब बहुत गर्दी है, बहुत सारे घर हैं, तो ऐसे किनारे किनारे से होल करेंगे, उसमें से डक्ट पाइप डाल देंगे, उसमें से फिर वो पाइप में से हम अपना कंडक्टर लेके जाएंगे। मतलब किसी को डिस्टर्ब नहीं, किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं, भाई उठ जा अभी हमको यहाँ पे गड्ढा करना है, ऐसा बोलने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ अंडर अंडरग्राउंड हो जाएगा। तो उस कंजस्टेड एरिया के लिए ध्यान में रखिए कि कंजस्टेड एरिया एरिया के लिए यूज़ करते हैं हम लोग डक्ट पाइप लेइंग यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है।
हाँ, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, what is, देखो वो और से वही क्वेश्चन है, आपने पहले ही बोला कि ये याद कर लो आपको ध्यान में आ जाएगा। देखो ये पहला, दूसरा, ये पहला कंडक्टर, ये दूसरा, ये तीसरा पार्ट है। तीसरा पार्ट क्या होता है आप सभी को पता है, लीड शीट बोलते हैं उसको, ठीक है। तो आपको अभी बताने की ज़रूरत नहीं, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं, आपको पता है इसका आंसर क्या है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, देखो और से वही डायग्राम आ गई। तो आइडेंटिफाई करने के लिए हम पहले ही बोल चुके हैं, ये सेम क्वेश्चन है, कुछ घुमा फिरा के पूछ लिए, डायग्राम दिखी और ये आपको ये ऐसे बीच में दिखा तो बीच में दिखा तो बिल्कुल आँख बंद करके मार देना इसका शॉर्ट सर्किट, ध्यान में रखिए, ठीक है। अभी क्वेश्चन पढ़ लो और आंसर भी देख लो, डायग्राम भी देख लो और पिछला वाला क्वेश्चन भी देख लीजिए, ठीक है। इसका है शॉर्ट सर्किट फॉल्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अभी यहाँ पे बोला है which part of underground cable is protect the metallic sheet against corrosion. अभी देखो कितना ये क्वेश्चन वही घुमा के पूछ लिए कि मेटेलिक शीट, ये हमारी लीड शीट मतलब इसको मेटेलिक शीट बोलते हैं, इसका प्रोटेक्शन देने के लिए किसका यूज, अगेंस्ट करोजन। करोजन मतलब जैसे जंग लगना बोलते हैं ना, क्षरण होना उसका, तो करोजन ना लगे इसके लिए प्रोटेक्शन काहे से देते हैं? तो सिंपल, दिमाग ज़्यादा लगाने की जरूरत नहीं, आपको पता है शीट के मेटल मतलब जैसे हमारा सी पी एल, उसके बाद आता है बी ए एस बस, तो उसके बाद आता है हमारा बस ऑप्शन आता है, बस मतलब बस का बी बीडिंग, तो आपको पता है इसको बचाने के लिए कौन होगा अभी, बीडिंग होगा, तो इसका आंसर होगा आपका बीडिंग। समझ में आ रहा ना। भूमिगत केबल में कौन सा भाग धात्विक कवच को रक्षण, धात्विक मतलब ये हमारा होता है मेटेलिक शीट, उसको कौन बचाता है, तो उसको बचाता है बीडिंग, ठीक है। नहीं, उसका बी ऑप्शन है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है question number twenty three, why the soldering iron must kept into stand. अभी देखो यहाँ पे क्वेश्चन मतलब लॉजिकल क्वेश्चन है, ये पढ़ाने की जरूरत नहीं, आप जनरल जनरल नॉलेज का क्वेश्चन बोल सकते इसको, कि Soldering आयरन अभी गर्म है, अभी हम काम कर रहे गर्म है, तो उसको स्टैंड में ही क्यों रखना चाहिए। अभी आपको पता है कि आपकी प्रेस समझो गर्म है, तो आप क्या कपड़े के ऊपर रखते हो क्या? नहीं रखते हो, उसको खड़ा करके रखते हो, मतलब उसका जो स्टैंड लगा होता है उसके ऊपर रखते हो। क्यों? तो आपको पता है कपड़े के ऊपर रखेंगे तो कपड़े का पूरा गेम हो जाएगा। तो सेम वैसे ही अभी Soldering आयरन गर्म है तो उसको स्टैंड में ही रखना है। क्यों? तो स्टैंड में नहीं रखेंगे तो जहाँ पे भी रखेंगे वो जल जाएगा, जल जाएगा तो फिर पता है आपको घर वाले आपको क्या बोलेंगे, और शायद धुआँ भी निकल सकता है आपके घर से। तो इसलिए इसका ऑप्शन रहेगा option number A, to prevent burn and fire, मतलब जलने से रोकने के लिए हम स्टैंड पे लगा के रखते हैं उसको। बाकी ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी। नेक्स्ट है, अभी ये यहाँ पे बोला है कि which type of wire joint is found in the junction box. ध्यान में रखिए, जंक्शन बॉक्स मतलब क्या होता है, जैसे हमारी अभी वायरिंग चल रही है, बीच में अभी एक बॉक्स लगा देते हैं हम, जिसको जंक्शन बॉक्स बोलते हैं। तो जंक्शन बॉक्स में कौन से तरह का Joint लगाते हैं, देखो इतने सारे Joint है, तो ध्यान में रखिए ये इस तरह का हम Joint मारते हैं जंक्शन बॉक्स में। आ, ये हमारा रैट टेल Joint, तो यहाँ पे रैट टेल वाला ऑप्शन है सी पे। ध्यान में रखिए जंक्शन बॉक्स के लिए हमारा ऑप्शन रहेगा रैट टेल हमेशा के लिए, तो रैट टेल हमारा सी पे है, तो ये हो गया इसका आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये Joint का नाम क्या है, और से अभी ये Joint आ गया, इसका नाम है मैरिड Joint बोलते हैं, ये भी थोड़ा फेमस ही Joint है, तो आप Joint की डायग्राम के नाम ध्यान में रख दो, ये Joint देख के आप बता सकते हैं कि मैरिड Joint है, इसके एक्सप्लेनेशन मतलब एक्सप्लेन कुछ कर नहीं सकते इसमें। अभी बोला है what is Britannia T joint, अभी ये भी इसकी भी डायग्राम है, तो सिर्फ आपको ये समझना है कि ये कहाँ पे यूज़ होता है। तो अभी इतने सारे ऑप्शन है, ऑप्शन पढ़ने के पहले हम देख लेते हैं कि ये इसका थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता मैं। देखो ये जो Joint है इसका नाम है ब्रिटानिया, बिस्किट है ना ब्रिटानिया, नाम सुने होंगे आप, बस वही नाम है उसका, टी Joint है। ये दो पोल है, ये दो पोल पे हम लोग अभी कंडक्टर लगा के अभी क्या करना है, यहाँ से हमको टैपिंग करना है, ये टैपिंग करके हमको ये दूसरे पोल पे लेके जाना है तीसरे। तो बीच में अभी ऐसे चोरी करने के लिए जैसे अभी ऐसे फोल्ड मार के डाल देते हैं, ऐसे तो डालेंगे नहीं, यहाँ पे प्रॉपर Joint लगाना है ये तीसरे पोल पे लेके जाने के लिए। तो यहाँ पे जो Joint मारते हैं, ये Joint देखेंगे आप तो हमेशा ये ब्रिटानिया Joint ही मिलेगा आपको। तो ये जैसे ही टैपिंग मतलब बीच में से कहीं और लेके जाना है वायर हमें, ये दो पोल से अभी तीसरे पोल अलग लेके जाना है, ये तो उधर जा रहा है और तीसरे पोल पे, बट हमको यहाँ पे टर्न लेना है, मतलब एक गांव से अभी दूसरे गांव लेके जा रहे हैं समझो, वो एक वार्ड से दूसरे वार्ड में, तो उसके लिए जो Joint लगाते हैं उसका नाम है ब्रिटानिया टी Joint. तो यहाँ पे ब्रिटानिया टी Joint, तो उसका काम है कि टैपिंग करने के लिए, तो यहाँ पे टैपिंग वाला ऑप्शन ढूंढ लेना है हमें, कहाँ पे है ये देखो, tapping the service connection from overhead line, तो मतलब सिरोपरी लाइन में सेवा जुड़ाव हेतु, मतलब सेवा जुड़ाव, ये इधर सेवा जा रही तो यहाँ से उठा के सेवा भी दूसरे गांव लेके जाना है, तो यहाँ पे जो Joint बटेगा वो रहेगा ब्रिटानिया Joint, उसका काम है टैपिंग करना, तो ये इसका ऑप्शन रहेगा डी। नेक्स्ट है which type of soldering method is use for servicing and repairing work. तो अभी ध्यान में रखिए रिपेयरिंग, यहाँ पे दो एग्जांपल हम दे चुके हैं, मतलब डायग्राम दिखा दिए, ये ध्यान में रखिए कि ये आयरन है और ये गन है, ये आयरन और ये गन है, तो ध्यान में रखिए सर्विसिंग एंड रिपेयरिंग जो भी सेंटर होते हैं वहाँ पे यूज़ करने के लिए आयरन यूज़ नहीं करते, गन यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आ, ये फ्लेम वाला भी छोड़ दो और डीप Soldering भी छोड़ दो, आ, ये आयरन भी छोड़ दो, सिर्फ बचा है हमारे पास गन, तो इसका ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी रहेगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, अब यहाँ पे बोला देखो और से डीप Soldering आ गई, इसके पहले भी हम डीप Soldering देख चुके हैं। डीप Soldering तो आपको पता है डीप Soldering पीसीबी डिजाइन करने के लिए, मतलब उसके ऊपर Soldering करने के लिए, इसके पहले भी हम पीसीबी का डायग्राम दिखा चुके हैं ऐसे डीप Soldering. तो क्वेश्चन है यहाँ पे कि उपयोग क्या है इसका, Soldering का उपयोग क्या है। तो अभी पिछली बार ये क्वेश्चन कुछ अलग तरीके से पूछा था, तो यहाँ पे डीप Soldering का कुछ तो और पूछा था उन्होंने, तो इसमें पूछा है कि इसका उपयोग क्या है, मैं पहले ही बता दिया, इसका उपयोग पीसीबी बनाने के लिए, इसको पीसीबी बोलते हैं, ये इसके ऊपर जो Joint Joint लगे हैं ना, ये सब डिज़ाइन करने के लिए ऐसे डीप Soldering का यूज़ करते हैं, उसका प्रोसीजर है। तो
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको भविष्य में हमारे अपडेट मिलते रहे।
देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है कि कंपोनेंट ऑन पीसीबी, मतलब Soldering करने के लिए पीसीबी जब भी वर्ड देखेंगे तो डीप ध्यान में रखना है, ये इसका आंसर रहेगा हमारा आंसर सी। नेक्स्ट है और से और एक केबल दे दिया। देखो इसके पहले भी केबल दिया था, उसका व्यू हम लोग ऐसे मतलब केबल नीचे रखा था तो देख रहे थे, अभी काट के उसको देख रहे हैं हम लोग, काट के, तो इसके साइड से देख रहे हैं, ऐसे समझो अभी साइड व्यू से देख रहे हैं उसको काट के। तो बोला है कि एक्स क्या है, तो यहाँ पे नाम लिखे, नाम वही है जो पिछली बार थे, मतलब कंडक्टर, कंडक्टर के ऊपर पेपर, वो जो अपना था ना सी पी एल करके, सी पी एल, तो वही चंद्रपुर प्रीमियर लीग, तो वही अब सी मतलब कंडक्टर, पी मतलब पेपर और एल मतलब लीड शीट। तो अभी देखो ये हो गया कंडक्टर, ये हो गया पेपर इंसुलेटर, ये हो गया हमारा लीड शीट। तो उन्होंने एक शायद वहीं पे दिया है कि ये गैप में दिया है, गैप मतलब हमारा तीसरा है, तो ये तीसरा मतलब लीड शीट होता है, तो ये एक्स दिए के है, तो ये ये रहा हमारा लीड शीट, मतलब हमारा सी पे हमारा ऑप्शन है। ये डायग्राम में कहीं पे भी एक्स दे सकते हैं, आपको डायग्राम पूरा याद करना है। नेक्स्ट है question number thirty, which insulating material is use as a hot pouring component for making joint in underground cable. देखो जैसे हम अंडरग्राउंड केबल लेके जा रहे हैं और यहाँ पे आपको बीच में Joint करना है वो केबल को, तो वहाँ पे वो केबल जैसे हम Joint मारते हैं तो उसके ऊपर कंडक्टर को हम टेप लगा देते हैं, आपको बताऊंगा। तो अंडरग्राउंड केबल में टेप नहीं लगा सकते हम, अंडरग्राउंड केबल जो लैंड के मतलब ज़मीन के अंदर में होता है, तो उसमें टेप लगा नहीं सकते, तो उसके लिए कुछ मटेरियल यूज़ करते होंगे। देखो यहाँ पे बोला है कि कौन सा इंसुलेटर यूज़ करेंगे भूमिगत में आ, गर्म यौगिक की आ, तरह डाला जाता है, मतलब उसको गर्म करके डाला जाता है, ऐसा कौन सा है, तो ये है हमारा बिटुमिनस कंपोनेंट बोलते हैं उसको, कंपाउंड, बिटुमिनस कंपाउंड। तो आपको ये बिटुमिनस मतलब पता नहीं होगा, किसी को पता भी होगा तो मैं बता देता, जिसको डांबर बोलते हैं। जैसे हमारा रोड जो हाईवे बना है ना काला काला, जिसमें डांबर से बना है, डांबर गिट्टी डाल के, तो वही जो काला होता है उसको बोलते हैं बिटुमिनस बोलते हैं, बिटुमिनस डांबर, ठीक है। उसको गर्म करके Joint पे डाल देते हैं, जैसे बकेट वगैरह फूट गई समझो हमारी, तो हम पता है ना बिटुमिनस डाल के उसको पैक कर देते हैं, हमारा पानी जो जा रहा है वो रुक जाता है। तो इसका आंसर है कि क्या डालते हैं अंडरग्राउंड केबल Joint करने के लिए, करने के बाद, तो उसको उसका ऑप्शन है बिटुमिनस कंपाउंड, ध्यान में रखिए। नेक्स्ट नेक्स्ट है question number thirty one, what is the purpose of beading insulating insulation of UG. UG मतलब क्या होता है, यूजी मतलब अंडरग्राउंड केबल। तो बीडिंग का मतलब, बीडिंग अभी डायग्राम आपको पता है बीडिंग का काम क्या है, कहाँ पे आता है तो देख लेना। तो इसके पहले भी हम एक्सप्लेन कर चुके हैं इसके पहले क्वेश्चन में, वो जंग ना लगे इसके लिए हम लोग बीडिंग लगाते हैं, मतलब लगा के होती है केबल में, उसका काम है जंग से बचाना। तो अभी जंग से बचाने के लिए यहाँ पे mechanical injury, moisture, atmospheric condition, against corrosion, corrosion मतलब ये हमारा जंग होता है, तो ये क्षरण भी बोलते हैं उसको, क्षरण। तो इससे बच बचाने के लिए हम बीडिंग का यूज़ करते हैं। वहाँ पे ऑप्शन वही है, बीडिंग का क्या उद्देश्य है, उद्देश्य है कि करोजन से बचाना, क्षरण से बचाना या तो जंग से बचाना। तो यह इसका ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि which test is conduct to locate the fault in UG cable. UG मतलब अंडरग्राउंड केबल लोकेट करने के लिए कौन सी मेथड यूज़ करते हैं। तो इसके पहले भी एक डायग्राम दिखे थे, देखो वहाँ वहाँ बोला था शॉर्ट सर्किट के लिए यूज़ करते, तो वहाँ पे आपने वर्ड सुना होगा लूप टेस्ट। तो ध्यान में रखिए कि उसको अंडरग्राउंड को फॉल्ट लोकेट करने के लिए टेस्ट का नाम है लूप टेस्ट। लूप टेस्ट ही हम लोग करते हैं अंडरग्राउंड केबल का फॉल्ट ढूँढने के लिए, क्योंकि ज़मीन के अंदर हम घुस नहीं सकते, इतना ध्यान में रखिए, ठीक है। इसका ऑप्शन है ए। नेक्स्ट है कि what does the number 1.40, देखो जैसे यहाँ पे लिखा है कि सेवन स्लैश देखिए वन पॉइंट फोर ज़ीरो ऐसे लिखा है, तो उन्होंने पूछा है कि इसमें से जो एक पॉइंट चालीस है, वन मतलब वन पॉइंट फोर ज़ीरो है, इसका मतलब क्या है। देखो सेवन वन पॉइंट फोर ज़ीरो, तो मैं पहले समझा देता इसे। आपने ये भी सुना होगा कि Joint जब किया आपने, Joint का प्रैक्टिकल, तो आपने कंडक्टर यूज़ किया है एक अठारह का, एक अठारह, तो उसमें ये एक क्या था और ये अठारह क्या था, तो आप अभी दिमाग लगाए कि एक क्या था और अठारह। अभी यहाँ पे सिर्फ फिलहाल बोला है कि सात और वन पॉइंट फोर ज़ीरो। तो मैं बता देता कि ये जो पहला होता है स्लैश के पहले, इसका मतलब होता है नंबर ऑफ कंडक्टर, मतलब ये, ये जो आपका केबल है इसके अंदर कितने कंडक्टर है, सेवन मतलब सात कंडक्टर है। अभी यहाँ पे, यहाँ पे देखो डायग्राम बना दिया हम, सात कंडक्टर है टोटल, तो ये हो गया सेवन। आप जैसे Joint का प्रैक्टिकल किए तो वहाँ पे केबल था एक, अंदर कंडक्टर था एक, उसके अंदर एक ही था, तो इसलिए वहाँ पे एक अठारह था। अब यहाँ पे सात है तो सात, तो अभी ये वन पॉइंट फोर और यहाँ पे अठारह था जब आपने प्रैक्टिकल किया। तो अभी देखो पहला होता है नंबर ऑफ कंडक्टर, मतलब उसके अंदर कितने कंडक्टर है, यहाँ पे सात कंडक्टर है, और ये वन पॉइंट फोर मतलब होता है कि इसका डायमीटर कितना है, किसका डायम, एक का डायमीटर, ये एक का डायमीटर है one point four zero M M, सबका इतना ही है, सबका इतना ही है, ईच सबका इतना ही है वन पॉइंट फोर जीरो। तो वैसे एक अठारह का अगर केबल है तो उसका डायमीटर रहेगा अठारह का, मतलब उसका जो थिकनेस है वो रहेगा हमारा अठारह का। तो अभी फिलहाल ये क्वेश्चन के लिए सात, तो इसमें बोला है कि एक पॉइंट चालीस क्या है, एक पॉइंट चालीस मतलब इसका डायमीटर है, वो भी एक का, मतलब सबका वही रहेगा। तो यहाँ पे डायमीटर के लिए ऑप्शन देखो, ये ये भी नहीं है, ये रेडियस भी नहीं है, डायमीटर वाले दो ऑप्शन है। अभी देखो यहाँ पे एक ऑल है, ऑल मतलब सभी का डायमीटर एक पॉइंट चालीस नहीं है ना, सभी का मिला के नहीं है, एक एक का इंडिविजुअल ईच, मतलब प्रत्येक का एक पॉइंट चालीस है। तो यहाँ पे ईच वाला ऑप्शन ध्यान में रखना, दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है, तो दिखने के लिए दोनों सेम ही है, तो ध्यान में रखो डायमीटर ऑफ ईच कंडक्टर मतलब प्रत्येक चालक का व्यास उतना होता है, कितना 1.40, ये दूसरा नंबर। मतलब क्वेश्चन उल्टा भी पूछ सकते हैं कि सात मतलब क्या होता है, तो ध्यान में रखना सात मतलब इसके नंबर ऑफ कंडक्टर होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, Question number thirty four, what is the value of electrical conductivity. अभी ध्यान में रखिए इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बोला है और यहाँ से यहाँ पे बोला है एल्यूमिनियम। तो देखो ये ऑप्शन सभी के लिए सेम नहीं रहेंगे, कॉपर बोलेंगे तो कुछ अलग रहेगा, एल्यूमिनियम बोलेंगे बोलेंगे तो कुछ अलग रहेगा। अभी फिलहाल बोला है एल्यूमिनियम, तो अभी एल्यूमिनियम की तरफ कॉन्सेंट्रेट कीजिए। एल्यूमिनियम क्या होता है थर्टी फाइव ओहम पर मीटर, इसको पढ़ते हैं मोह, सॉरी ओम नहीं है, मोह, ओम का पता है ना, ये आपका ओम का साइन है, और ये मोह मतलब क्या होता है, ये उल्टा, मतलब रेजिस्टेंस का उल्टा, कंडक्टर बोलते हैं, कंडक्टिविटी बोलते हैं उसको।
तो ये है मोह पर मीटर, ठीक है। तो इसका आंसर है थर्टी फाइव, तो ये हो गया हमारा आंसर सी, थर्टी फोर का आंसर है थर्टी फाइव, बराबर, कंफ्यूज नहीं होना, क्वेश्चन नंबर और ये सेम टू सेम लग रहा थोड़ा। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the rating factor. देखो इसके पहले भी सबसे पहला क्वेश्चन था हमारा, ये सेम था कि निकालने के लिए करंट कैरिंग कैपेसिटी, वो देखे था, देखो बत्तीस एम्पियर का कंडक्टर है, उसका कैपेसिटी कितना है, वहाँ पे रेटिंग फैक्टर हम लिए थे जीरो पॉइंट एट वन, तो उसका रेटिंग फैक्टर था जीरो पॉइंट एट। और ध्यान में रखिए यहाँ पे वर्ड भी ये है, ये जो वर्ड है इतना इतना ध्यान में रखिए, ठीक है। अधिक अधिक अतिरिक्त, अधिक अतिरिक्त, देखो इसमें से अगर एक वर्ड कम हो गया तो आंसर आपका चेंज होता है वन पॉइंट टू थ्री, बट यहाँ पे दोनों भी वर्ड है अधिक और अतिरिक्त, तो ध्यान में रखना इसका आंसर है जीरो पॉइंट एट वन, तो जीरो पॉइंट एट वन है हमारा अब सी ऑप्शन पे, तो हमारा आंसर रहेगा सी जीरो पॉइंट एट वन। अभी नेक्स्ट है कि जो भूमिगत अंडरग्राउंड जो केबल होता है उसमें चालक का आकार फेज चालक की तुलना में, अभी ये न्यूट्रल चालक मतलब हमारा न्यूट्रल कंडक्टर पता है ना, ये चालक और ये फेज दोनों पता है आपको, ये फेज और ये न्यूट्रल है। उसमें बोला है कि चालक का आकार, चालक मतलब हमारा न्यूट्रल, न्यूट्रल का आकार कितना होता है neutral conductor compare to phase conductor. तो ध्यान में रखिए कि हमेशा न्यूट्रल आधा रहेगा फेज से, मतलब फेज जितना बड़ा रहेगा उससे आधा रहेगा हमारा न्यूट्रल। तो यहाँ पे आधा वाला अभी देख लो, हाफ ये यहाँ पे लिखा है देखो, फेज चालक से आधा रहेगा, कैसे रहेगा, फेज चालक से आधा। तो ध्यान में रखना है हमेशा, ये डायग्राम दिमाग में सेव कर दो, आपको ध्यान में रहेगा हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of tool, मतलब इस औजार का नाम क्या है। अभी देखो पहले आप है ना कट कट करके हम मतलब कट कर देंगे हम बिना काम वाले ऑप्शन। देखो कटिंग प्लायर नहीं है क्योंकि वो कई चीज़ ऐसे होता है, आ, वायर स्ट्रिपर भी नहीं है क्यों तो आपको पता है वायर कटिंग करने के लिए यूज़ करते हैं, आप उसको पहचानते हैं वायर स्ट्रिपर को। अभी ये और से साइड कटिंग प्लायर, ये भी कटिंग मतलब कई चीज़ ऐसा होता है, सिर्फ हमारे पास एक ही बचा है अभी क्रिम्पिंग टूल, तो इसका आंसर रहेगा क्रिम्पिंग टूल। ये जो डायग्राम दिख रहा है ये है क्रिम्पिंग। कभी आपको अगर नहीं आया ना तो ये ऐसा टेक्निक यूज़ करो, हाँ ये हो सकता है क्या नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी, तो कम से कम ना ना कुछ किए तो फिफ्टी फिफ्टी पे तो पहुँच सकते हैं आप, मतलब एक करोड़ तो जीत सकते, पाँच करोड़ नहीं जीते तो चलेगा, एक करोड़ तो भी जीत के आना है हमें, ठीक है। तो इसका आंसर है क्रिम्पिंग टूल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यहाँ पे देखो ये ये जो आपको दिख रहा है ना, आप थ्योरी में पढ़े होंगे, प्रैक्टिकल में पढ़े पढ़े होंगे, इसको बोलते हैं माइक्रोमीटर बोलते हैं उसको, मतलब बड़ा होता है, यहाँ पे छोटा सा पार्ट दिखा है इतना सिर्फ। इसमें बोला है कि यहाँ पे जो अभी ऐसे यहाँ पे सेट होके, तो ये जो माइक्रोमीटर का रीडिंग क्या है, पाठ्यांक का क्या है, मतलब इसका रीडिंग क्या है, यहाँ पे जो दिख रहा है यहाँ से हमें समझना पड़ता है कि इसका रीडिंग क्या है। यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन देखे, अभी देखो रीडिंग क्या है, अभी कुछ डायग्राम कुछ भी हो सकता है, नंबर कुछ भी आ सकता है यहाँ पे लिखा हुआ एग्जाम के वक्त। अभी देखो मैं समझा दे रहा हूँ, इधर वाले डायग्राम में देखो।
ये थोड़ा क्लियर दिख रहा है यहाँ पे। देखो सबसे पहले क्या करना है, ये जो नंबर है, ये नंबर कौन सा नंबर दिख रहा है आपको, सबसे लास्ट नंबर दिख रहा है चार, तो ये पहला हो गया हमारा चार, ये चार लिख दिए। उसके बाद देना है हमें पॉइंट, पॉइंट दे दिए। अभी चार वाले ऑप्शन दो है यहाँ पे, ये तो कट गए, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। उसके बाद आ, क्या करना है, दूसरी वक्त ये चार के बाद, ये चार यहाँ पे था हमारा, चार के बाद और एक छोटी सी लाइन दिख रही है, आप देखेंगे तो मतलब चार से ज़्यादा आधा, आधा हो गया वो, आधा, इसको जीरो पॉइंट फाइव बोलते हैं। देखो यहाँ पे बराबर लिख के दे दिया है कि ये आधा हो गया जीरो पॉइंट फाइव, मतलब पॉइंट के बाद आपको लिखना है फाइव, ये लिख दिया हम फाइव। उसके बाद ये हो गया फाइव। उसके बाद तीसरा देखना है कि यहाँ पे जो रीडिंग है, यहाँ पे रीडिंग कितनी है, यहाँ पे रीडिंग हमारी देखेंगे तो ये लाइन आई गई बराबर फाइव पे, तो और से इसके बाद लिखना है फाइव। ध्यान में रखिए ये वाली स्केल में दिखेगा उसको डायरेक्ट लिखना है, उसके बाद एक पॉइंट दे देना है। उसके बाद ये देखना है कि यहाँ पे कितना गैप छूटा है या तो कुछ जगह छूटी है क्या, आधा है तो ज़ीरो पॉइंट फाइव, आधे से कम है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, आधे से ज़्यादा है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव, बट आधा था इसलिए हम लोग ज़ीरो पॉइंट फाइव मतलब पॉइंट के बाद एक फाइव लिख देना है। उसके बाद ये तीसरी जो स्केल है, यहाँ पे जो भी कभी दस होती है, कभी बीस, चालीस, कुछ भी हो सकती है, इसका रीडिंग उसके बाद लिख देना है। तो इसके बाद अभी देखेंगे तो ये टोटल बन गया हमारा 4.55। तो हमारा जो ऑप्शन है 4.55 ये रहेगा इसका आंसर। थोड़ा दिमाग लगाइए पॉज करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम तब तक। नेक्स्ट है चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस, which method of soldering is use for repairing vehicle body. जैसे हमारी जैसे ना कार हो गई, अपनी की बाइक हो गई, कुछ भी है, उसकी बॉडी रिपेयर करने के लिए कौन से टाइप का आप वेल्डिंग यूज़ करते हैं, मतलब Soldering यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे अभी इतने सारे ऑप्शन देखे तो आपको ध्यान में रखा है, आप देखे भी होंगे कि जब भी गाड़ी का पार्ट कोई मतलब ख़राब होता है, उसको रिपेयर करना है, Soldering करना है, तो आपको पता है कि ऐसे आग निकलते हुआ Soldering सोल्डर होता है आप गैरेज वालों के पास, या तो जो भी बॉडी मेंटेन करता है व्हीकल की उनके पास, तो उसको फ्लेम बोलते हैं। ये जो आग निकल रही है ना यहाँ से, इसको फ्लेम बोलते हैं। तो फ्लेम वाला ऑप्शन देखेंगे, Soldering विथ फ्लेम, मतलब ज्वाला से आ, सादा Soldering, मतलब ज्वाला का यूज़ करके Soldering की, उसको बोलते हैं Soldering विथ फ्लेम। तो ये हमारा ऑप्शन है बी, तो आंसर रहेगा हमारा बी। ध्यान में रखना है, व्हीकल बॉडी को Soldering करने के लिए, बॉडी के सुधार करने के लिए कौन सा यूज़ करते हैं, तो Soldering विथ फ्लेम करते हैं, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट, नेक्स्ट है what is the advantage of stranded conductor. अभी देखिए ये स्ट्रैंडेड वर्ड ध्यान में रखना है और सॉलिड कंडक्टर, दोनों में फ़र्क क्या होता है, तो उसका बोला एडवांटेज, मतलब ये अच्छा क्यों है, ये अच्छा क्यों है किससे, ये सॉलिड कंडक्टर से अच्छा क्यों है। अभी पहले समझ लो कि दोनों कंडक्टर मतलब क्या है। अभी तो आपने ये भी देखा होगा कि एक कंडक्टर होता है, मतलब एक आप केबल ले लिए, उसमें सिर्फ अंदर एक ही कंडक्टर होता है, कॉपर का, एल्यूमिनियम का, एक ही होता है। और दूसरा लेंगे तो ऐसे ये आपका केबल है तो इसमें नंबर ऑफ केबल होते हैं, ऐसे ऐसे बहुत सारे केबल होते हैं। जो बहुत सारे केबल होते हैं उसको बोलते हैं हम स्ट्रैंडेड कंडक्टर, और जो एक ही कंडक्टर होते हैं उसको बोलते हैं सॉलिड कंडक्टर। तो ये अच्छा क्यों है और ये ख़राब क्यों है, तो आपको भी पता होगा कि एक ही कंडक्टर ना समझो तो उसको ये मोड़ने के लिए तकलीफ होती है हमें, फ्लेक्सिबल नहीं होता है, मतलब कहीं भी, भी उसको घुमा नहीं सकते, ऐसे आड़ा टेढ़ा नहीं कर सकते। बट जहाँ पे अंदर नंबर ऑफ कंडक्टर होते हैं, इसके अंदर बहुत सारे कंडक्टर होते हैं, वो वायर फ्लेक्सिबल होता है। आपने देखा होगा और नहीं देखा होगा तो देख लो, देखा ही होगा प्रैक्टिकल में। तो इसके लिए बोला है कि ये अच्छा क्यों है, तो अच्छा क्यों है तो ये फ्लेक्सिबल होता है। तो ये फ्लेक्सिबल मतलब मोड़ सकते हैं, ऐसे कैसे भी मोड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, वो सीधा हो सकता है, कहीं पे भी हम घुमा के लेके जा सकते हैं उसको। तो उसका इसका आंसर है कि मोर फ्लेक्सिबल होता है करके ये स्टैंडर्ड कंडक्टर अच्छा है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है question number 42, what is the current carrying capacity. अभी देखो सबसे पहला क्वेश्चन था, सेम टू सेम क्वेश्चन है, सिर्फ 32 की जगह 16 लिखा है। मैं पहले ही बोला, एक तो याद कर लो या तो 0.81 से उसको मल्टीप्लाई कर दो। देखो यहाँ पे वर्ड वही है, मैंने बोला अधिक अतिरिक्त, दोनों में से एक वर्ड कट जाएगा तो आपका आंसर कुछ अलग रहेगा। तो अभी दोनों वर्ड सेम है तो ध्यान में रखिए 16 के लिए आंसर आता है 13। आप पहले क्वेश्चन में एक्सप्लेन किए हैं, आप रिपीट भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the unit of quantity of electricity. ध्यान में रखिए क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, आपको पता है कि मोह यहाँ पे कभी ओम भी हो सकता है ऑप्शन नहीं, हाँ तो ये ऑप्शन कभी नहीं रहेगा आपका, ये आपका रेजिस्टेंस के लिए दिया है तो ये हमारा कट गया। ये इलेक्ट्रिसिटी का वोल्ट भी नहीं हो सकता, इलेक्ट्रिसिटी का एम्पियर भी नहीं हो सकता है। तो ध्यान में रखना है इलेक्ट्रिसिटी क्वांटिटी का हमेशा यूनिट रहेगा कुलम, ध्यान में रखिए क्या रहेगा कुलम। अगर कंफ्यूजन होता है तो इस तरह से आप डिलीट करते जाइए एक एक ऑप्शन, आपको अपने आप आंसर मिल जाएगा, कम से कम 50-50 तो हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है कि what is the name of soldering method. देखो ये इसके पहले भी हम डायग्राम दिखा चुके हैं, सेम टू सेम डायग्राम। तो ये आ, देखो ये डीप Soldering तो है नहीं, पीसीबी वाला जो डुबाते हैं हम लोग पानी में डुबाई जैसे, ये है ही नहीं, तो ये कैंसिल हो गया। उसके बाद ये गन भी नहीं है और ये फ्लेम वाला भी नहीं है, तीनों में इसके पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं। अभी बचा है सिर्फ एक आयरन जिसको हम गर्म करते हैं और ये इसमें स्टैंड वगैरह लगा के, तो इसको बोलते हैं आयरन बोलते हैं। तो ये हमारा Soldering आयरन का डायग्राम है, तो इसका ऑप्शन है बी। डायग्राम आप दिमाग में सेव रखिए। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 45। अभी ये थोड़ा सा है ना, ये और से हम पढ़ने वाले हैं आगे वाले मॉड्यूल में। तो यहाँ पे बोला है कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स मतलब ईएमएफ का फार्मूला क्या है, ये और आगे हमें मिलने वाला है। तो इतने सारे ऑप्शन देखिए ईएमएफ के लिए, तो ध्यान में रखना जो भी ईएमएफ का फार्मूला रहेगा उसके बीच में प्लस रहेगा। तो देखो प्लस प्लस वाले तीन ऑप्शन है, ठीक है। और ना कहीं पे भी डिवाइड करके रहेगा और ना कहीं पे मल्टीप्लाई करके रहेगा, मतलब ये दोनों भी हमारे कट गए, बचा हमारे पास एक ही ऑप्शन। ध्यान में रखिए प्लस होना और ना ही कहीं पे मल्टीप्लाई होना, ना ही कहीं पे डिवाइड होना, सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है। तो ईएमएफ का फार्मूला है अभी विभवांतर प्लस वोल्टेज पाथ, तो उसी को English में बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस और वोल्टेज ड्रॉप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन था हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Question number 46, what is the current rating factor. देखो करंट रेटिंग फैक्टर, इसके पहले भी ये वर्ड आ चुका है जहाँ पे हमने 0.81 यूज़ किया था, बट ध्यान में रखिए वहाँ पे बोला था कि यहाँ पे दो वर्ड थे, अधिक अतिरिक्त, बट यहाँ पे सिर्फ अतिरिक्त है। देखो समझ लो क्वेश्चन, मतलब यही क्वेश्चन दो तरी, दो तरीके से आ सकता है। यहाँ पे अगर लिखा होता अधिक अधिरिक्त तो आपका आंसर रहता था 0.81, बट यहाँ पे सिर्फ बोला है अधिरिक्त बोला है, अधिरिक्त सिर्फ एक्सीड बोला है। इसके पहले जो वर्ड था वो वाला वर्ड है ही नहीं। पिछला क्वेश्चन आप पीछे करके देख भी सकते हो, ठीक है। तो जब भी एक ही वर्ड रहेगा अधिरिक्त तो इसका आंसर ध्यान में रखना है 1.23, ठीक है। क्या रहेगा इसका आंसर 1.23। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 47, what is the disadvantage of solid conductor compare to standard conductor. देखो सेम क्वेश्चन जा चुका है, आपको पता है सॉलिड मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड मतलब। पिछला क्वेश्चन में इसके उल्टा था कि ये क्यों अच्छा था पूछा है, अभी यहाँ पे बोला है कि ये क्यों खराब है, ये वाला सॉलिड कंडक्टर क्यों खराब है। पिछली बार इसका आंसर दे चुके हैं, क्यों खराब है, क्योंकि ये फ्लेक्सिबल नहीं है, तो लेस फ्लेक्सिबल है, इसके लिए ये खराब है, अच्छा नहीं है as compare to standard, standard conductor. Standard नहीं है, ध्यान में रखो, स्ट्रैंडेड है, स्ट्रैंडेड, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड मतलब गुत्थे वाला, जैसे हमारा पतंग का मांझा गुथ जाता है एक दूसरे के अंदर, मतलब ऐसे जमा हो जाता है, उस तरह का कंडक्टर मतलब गुथा वाला, और ये ठोस मतलब एक सिंगल कंडक्टर होता है। ये अच्छा नहीं होता है क्योंकि इसकी फ्लेक्सिबिलिटी कम होती है। उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48। वो देखो ये भी डायग्राम इसके पहले देख चुके हैं कि इसका नाम क्या है, मेथड क्या है, इतनी सारी मेथड है। देखो डीप नहीं है, डूबा नहीं रही कहीं पे, ब्लो, ब्लो लैम्प जो बोलते हैं वो भी नहीं है, टेम्परेचर कंट्रोल वाला भी Soldering नहीं है, ये जो Soldering आयरन है ना इसको भी टेम्परेचर कंट्रोल भी बोलते हैं, ये भी नहीं है, ब्लो लैम्प भी छूट गया, तो ये एक ही बचा है यहाँ पे Soldering गन वाला ऑप्शन है, ये गन दिख भी रही गन जैसे, तो ये सिंपल सा लॉजिक लगा के हम इसको टिक कर देंगे सी, तो ये हमारी Soldering गन वाला Soldering मेथड है। उसके बाद है what is the cause of cold solder defect, मतलब क्या होता है कि ये डिफेक्ट है, मतलब फॉल्ट बोल सकते हैं हम उसको, कि Soldering में ठंडे सोल्डर दोष, एक दोष है, फॉल्ट है उसमें, कि ठंडा वाला सोल्डर होता है उसका फॉल्ट होता है। तो फॉल्ट क्या होता है ये पहले समझ लो। ये एक आपका Soldering है, आपने उसको प्लग में लगा दिए, प्लग में लगाने के बाद भी वो गर्म नहीं हो रहा, मतलब गर्म हो रहा है तो आप हाथ लगा सकते हैं, इतना ही गर्म हो रहा है। जो मतलब Soldering का अपना सोल्डर होता है, जो वायर होता है, वायर को हमें मेल्ट करना होता है, ये वायर अगर मेल्ट ही नहीं हो रहा, मतलब गर्म नहीं हो रहा, तो गर्म नहीं हो रहा तो इसके पीछे मतलब रीज़न क्या होगा कि हीटिंग कम हो रही है। ऑब्वियस सी बात है, हीटिंग कम हो रही है तो उस, उसका फॉल्ट का नाम है इनसफिशिएंट हीटिंग।
कि इसमें होता यह है कि हीटिंग कम होता है, हीटिंग कम होता है तो ये बोला है कि ये जो फॉल्ट होता है उस फॉल्ट को कहेंगे हम लोग इनसफिशिएंट हीटिंग, मतलब टेम्परेचर कम रहता है उसमें, इसलिए हमारा काम नहीं हो पाता है, उसी को बोलते हैं डिफेक्ट को cold solder defect. Next question है, मतलब इसका ऑप्शन था बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what happen to the voltmeter if it is connected as an ammeter. अभी ये समझ लो एमीटर वोल्ट मीटर, देखो ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछ सकते हैं। आपके पास एक एमीटर है और एक आपके पास वोल्ट मीटर है, ये दो कंडक्टर है समझो, ये यहाँ से हम सप्लाई दे दिए समझो। आपको बताया आप प्रैक्टिकल पढ़ते भी आ रहे हो, पढ़े भी होंगे, आपके गुरुजी ने पढ़ाया गया होगा, नहीं पढ़ाया होगा तो मैं हुई गुरुजी आपके पास। अभी देखिए हमेशा वोल्ट मीटर ऐसे पैरेलल में कनेक्ट होता है, ये वोल्ट मीटर ये दो कंडक्टर के ऐसे अक्रॉस में कनेक्ट करते हैं, और एमीटर, एमीटर को हमेशा ऐसे ये लाइन में कनेक्ट करते हैं, मतलब इसको सीरीज कहते हैं और इसको पैरेलल कहते हैं। तो उन्होंने कहा है कि ये वोल्ट मीटर एमीटर की जगह अगर गलती से लगा दिए हम तो क्या हो सकता है, समझ लो क्या बोल रहे हैं, वोल्ट मीटर को एमीटर की जगह, इसको एमीटर की जगह अगर लगाए तो क्या हो सकता है। तो ये हमेशा देखो इसमें जो स्केल रहेंगे ना वो काटा रहता पॉइंटर, वो बिल्कुल हिलेगा नहीं, हिलेगा तो बिल्कुल थोड़ा सा हिलेगा, थोड़ा सा, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा लो रीडिंग, मतलब ऑप्शन ए रहेगा। अभी देखो यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से आ सकता है कि एमीटर को वोल्ट मीटर की जगह लगा, लगा दिया, अभी देखो उल्टा कर दिए, अभी हम वोल्ट मीटर को एमीटर की जगह लगा दिए तो क्या हुआ था कि लो रीडिंग आई थी, बट हम एमीटर को वोल्ट मीटर की जगह लगा देंगे, मतलब यहाँ पे एमीटर लगा देंगे, यहाँ पे दिख रहा है ना, जहाँ पे आपने वोल्ट मीटर लगाया वहाँ पे एमीटर लगा देंगे, तो ये पूरा बर्न हो जाएगा, जल जाएगा, तो तब आपका ऑप्शन रहेगा बर्न आउट वाला। ध्यान में रखिए, अगर एमीटर को वोल्ट मीटर की जगह लगाएंगे तो जल जाएगा, और वोल्ट मीटर को एमीटर की जगह लगाए तो रीडिंग कम देगा। तो ये अभी फिलहाल बोले वोल्ट मीटर को एमीटर की जगह लगाए तो ये रीडिंग लो देगा, बस इतना ध्यान में रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है which is the example for, मतलब देखो एक्सिस करंट प्रोटेक्शन, देखो एक्सिस करंट प्रोटेक्शन के लिए देखो यहाँ पे अधिक अधिक अधिकतर धारा की सुरक्षा के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं। देखो इतने सारे हैं तो इसमें से ध्यान में रखिए कि ये जो रिवायरेबल फ्यूज़ है, इसी रिवायरेबल फ्यूज़ को यूज़ करते हैं हम एक्सिस मतलब अधिक अतिरिक्त धारा का सुरक्षित करने के लिए, मतलब हेवी करंट जब ड्रा होता है तो मतलब लेते हैं हम कहीं पे भी हेवी वाला करंट, तो उसको रोकने के लिए या तो सर्किट ब्रेक करने के लिए हम रिवायरेबल जिसको किटकैट फ्यूज़ बोलते हैं हम उसको यूज़ करते हैं, तो इसका ऑप्शन रहेगा डी। उसके बाद है हमारा आखिरी क्वेश्चन है 52, which conductor are use for distribution line. ध्यान में रखिए डिस्ट्रीब्यूशन लाइन मतलब जो आपके घर के बाहर पोल लगे और पोल के ऊपर जो कंडक्टर जाके वो कंडक्टर को बोलते हैं बेयर कंडक्टर बोलते हैं, बेयर कंडक्टर, ध्यान नाम ध्यान में रखिए। देखो इंसुलेटेड है नहीं क्योंकि उसको उसके ऊपर कोई पीवीसी लगा के नहीं होता है, मतलब कंडक्टर के ऊपर जो पीवीसी लगा के रहता है उसको इंसुलेटेड बोलते हैं, मतलब ये इंसुलेशन, तो इसके ऊपर इंसुलेशन होता ही नहीं है, आपको पता है। तो ये इंसुलेशन ये भी कट गया, ये भी कट गया, और टू कोर नहीं होता है, मतलब ये एक कोर हो गया, इसके साथ ही दूसरा कोर नहीं होता है, ये होते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ केबल, बट ये कंडक्टर ये अलग अलग होते हैं, आपको पता है। तो ये इसका ऑप्शन है बेयर कंडक्टर।
तो इस तरह से हमारा ये मॉड्यूल नंबर थ्री ख़त्म हो चुका है। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना ना भूलिए। धन्यवाद।